35 की उम्र वाले लोग यह कहानी जरूर सुनें समय आने से पहले खुद को बुढ़ा ना समझें दोस्तों बुढ़ापा आने से पहले खुद को बुढ़ा ना बनाएं दोस्तों ज्यादा तर लोग 35 की उम्र के बाद जीवन के प्रति अपने जुनूर को खत्म कर लेते हैं अपनी मंजिल को एक धर्रे पर चलाने लगते हैं और मान लेते हैं कि वह अब बूड़े हो रहे हैं और अपने लाइफ में कुछ अच्छा नहीं कर पाएंगे हम इस वीडियो में आपको उन्ही साथ गलतियों के बारे में बताएंगे जो लगतार हर इनसान करता है अगर आप में भी यह आदिते छोड़ दी तो आपकी आगे की जिन्दगी बेहद खुस्नुमा हो सकती है क्या आप भी 35 से 40 साल उम्र के बीच में हैं अगर हाँ तो यह वीडियो आपके लिए ही है उम्र का यह पड़ाओ हर किसी के जिन्दगी में आता है लेकिन आम तोर पर यहां तक आते आते लोग खुद को इगनोर करना सुरू कर देते हैं 35 की उम्र के बाद वो यह मान बैठते हैं कि उनके अच्छे दिन पीछे छूड़ चुके हैं और इसके बाद वो अपना ध्यान रखना पूरी तरह से छोड़ देते हैं जीवन के प्रतिक उनका जुनून खत्म हो जाता है जो बेहत गलत सोच है दरसल उम्र का हर पड़ाव विक्ति के लिए अनुभव नई चुनोतियां और नए ख्वाइशें लेकर आता है आपको उम्र के हर पड़ाव में खुद के अंदर जीवन को लेकर कुछ साह कम नहीं करना चाहिए बलकि हर पड़ाव में अपने जीवन का मज़ा लेना चाहिए अगर आपकी उम्र बढ़ रही है तो इसका मतलब या नहीं है कि अब आपके जिन्दगी में कुछ बचा ही नहीं है अगर अपनी सोच बदलोगे और नकरात्मत विचारों को खत्म कर लेंगे तो आपकी जिन्दगी बहुत बेतरीन हो सकती है इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप जीवन को लेकर अपना नजरिया बेतर कर सकते हैं और अपनी जिन्दगी को खुस्मा बना सकते हैं पहली आदत सब कुछ पता होने की सोच बदल दो दोस्तों हम सब कुछ केवल इस पर में ही सीखते हैं इस सोच से निजात पाने की जरूरत है आपने अपनी पढ़ाई पूरी कर ली है और आपके कई डिगरियां है तो इसका मतलब यह नहीं है कि आपको दुनिया का सारा ग्यान मिल चुका है और अब आपको कुछ और जानने की जरूरत नहीं है ज्यान की दुनिया अंतहीन है और आप कितनी भी कोशिस कर लें आप पूरी जिन्दगी में हर एक चीज सीख नहीं सकते हैं अगर आपको सब कुछ नहीं पता है तो इसमें कोई बुराई नहीं है बलकि इससे हमें हर दिन नई सीजों की खोज और उन्हें सीखने की प्रिणा मिलती है दूतरी आदत ऐसी नौकरी करने से बचें जो आपको पसंद नहीं है इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आप कितना पैसा कमा रहे हैं आपको क्या असुधाय मिल रही है और आप वहां कितने सालों से काम कर रहे हैं अगर आप अपनी नौकरी से नफरत करते हैं तो आप सब कुछ आसिल करते हुए भी दुखी ही रहोगे नौकरी या कैरियर बदलना गलत बात नहीं है बोटी तुनका के लिए खुद को प्रताडित करने की तुन्ना में आप जिस नौकरी से प्यार करते हैं उसका चुनाओ कीजिए भले आपको पैसा कम मिले लेकिन वो काम करते हुए आप खुश रहोगे तीसरी आदत सुष्ती भरी जीवन सहली छोड़ दो हम अपनी दिनचरिया का बहुत बड़ा समय बैठे हुए बिताते हैं लेकिन 35 साल की उम्र पार करते करते हमारा मनोबलिज्म कम हो जाता है जिसकी वज़ा से सेप में रहना बहुत मुश्किल है अगर आप 35 के उम्र के नीचे भी हैं तो भी अभी से अपना ख्यार रखना सुरू कर दीजिए फिट नहीं रहने के बहाने बहुत हैं लेकिन जब आपका वजन अधिक हो जाता है तो आपको सीड़ियां चड़ने में भी दिक्कत होने लगती है और इसकी वजह आपकी खराब लाइफ इस्टाइल है दोथी आदत अपने सपनों को छोड़ने से बचें आप 35 से 40 साल तक के हो चुके हैं तो इसका मतलब यह नहीं है कि अब आप अपने सपनों को हकीकत में बदलने के लिए बहुत उल्हे हो चुके हैं यह एक गलत धारण है कि आप सिर्फ युवा अवस्था में ही दुनिया बदल सकते हैं सच तो यह है कि 35 से अधिक उम्र के बहुत सारे लोग हैं जो हर रोद दुनिया बदल रहे हैं पांचवी आदत दोस्तों और परिवारों से खुद को दूर करने से बचें समय और वेवस्था के साथ है हमा अपने दोस्तों परिवारों और रिष्टेदारों से फोन पर बात करना और मिलना जुनना कम कर देते हैं यह नजरिया बदलने की जरूरत है उम्र बढ़ने के साथ लोगों को अपने करीबियों के साथ अच्छा संबंध स्थापित करने की कोशिश करना चाहिए अपना पर स्टार थे या आपने हर नौकरी के दोरान सांदार परफॉर्मेंस किया है तो इन उपलब्धियों को हमेशा सजेह कर ना रखें बलकि इन्हें पीछे छोड़कर आगे नई उपलब्धियां हासिन करने का ध्यान केंद्रित करें सच तो यहा है कि आपने पहले क्या किया इस बात का किसी को फर्क नहीं पड़ता बलकि लोग यह जानना चाहते हैं कि आप आगे क्या करने वाले हैं सत्वी आदत बुरी आलतों को छोड़ो हम सभी किसी ना किसी तरह के बुरी आदत से गिरे हुए हैं 35 साल की उम्र के बाद हर वक्त फास्ट फूड खाना सराब पी ना लेना बिलकुल भी ठीक नहीं हैं यूदो 35 की उम्र से पहले भी ऐसी आदतें सरीर को नुक्सान पहुंचाती हैं लेकिन जैसे जैसे उम्र बढ़ती है हमारा मेटाबलिजम कम होता जाता है इसलिए हमारे सरीर को अधिक तवज्जो देने की जरूरत है निशकर्स अगर दोस्तों ये साथ आदतें अपने जीवन में अपनाते हैं तो आप फिट दिखेंगे और आप समय से पहले बूढ़े नहीं होंगे तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट बाक्स में ज़रूर बताएं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके बाद हम अगली वीडियो में फिर से मिलेंगे तब तक के लिए पल्षवार